दोस्तों आज का वीडियो में हम लोग बात करेंगे, अगर आपके पास कोई भी redmi का मोबाइल है और वो चलते चलते डिस्प्ले ब्लैक हो चुका है तो आप इसको कैसे ऑन कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों बहुत लोग मुझे कॉल करके पूछता है कि भाई हमारा redmi का मोबाइल है, चलते चलते डिस्प्ले ब्लैक हो गया, कॉल आ रहा है, सब कुछ चल रहा है, लेकिन डिस्प्ले ब्लैक हो गया। अगर ऐसा प्रॉब्लम हुआ है तो आप उसको कैसे ठीक कर सकते हो। देखिए दोस्तों इस वीडियो में मैं डिटेल्स नहीं बताऊंगा, ज्यादा कुछ बकवास नहीं करूंगा। तो चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Three weeks later.
देखिए दोस्तों अगर आपका redmi का मोबाइल है और आपने रिसेंटली डिस्प्ले चेंज किया है तो ये जो प्रॉब्लम है बहुत ज्यादा आ रहा है। मतलब जब डुप्लीकेट डिस्प्ले लगाते हो ना, ये जो डिस्प्ले ब्लैक वाला प्रॉब्लम है बहुत ज्यादा है, क्योंकि डुप्लीकेट डिस्प्ले जो वर्जन होता है प्रॉपर मैच नहीं होता है। एक एक डिस्प्ले चार पांच मॉडल में आता है, मतलब एक एक डिस्प्ले चार पांच मॉडल में लग सकता है, तो यूनिवर्सल डिस्प्ले आता है। तो उसमें ये प्रॉब्लम बहुत ज्यादा आ रहा है कि थोड़ा देर थोड़ा दिन मतलब आज अगर आपने डिस्प्ले चेंज कर लिया, तीन चार दिन, पांच दिन, आठ दिन, दस दिन के बाद आपका डिस्प्ले चलते चलते ब्लैक हो जाता है। तो उस केसेस में आप कैसे ठीक कर सकते हो। देखिए दोस्तों अगर आपका कोई भी redmi का मोबाइल है और ऐसा डिस्प्ले ब्लैक हो चुका है तो आपको कुछ नहीं करना है, वॉल्यूम का प्लस माइनस और पावर बटन ऐसे करके तीनों बटन को एक साथ दबा के रखना है कुछ देर, जैसे कि दस से पंद्रह सेकंड या तो बीस सेकंड तक। जैसे ही आपका मोबाइल वाइब्रेशन हो, आपका मोबाइल को मतलब ये पॉप बटन को छोड़ देना है, तो आपका मोबाइल ऑन हो जाएगा, आपका डिस्प्ले का लाइट आ जाएगा। अगर ऐसा नहीं होता है, आपका मोबाइल वाइब्रेशन नहीं होता है, तो एक बार चार्जिंग लगा के ट्राई करो। चार्जिंग लगाने से भी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ये दोनों चीज करके देखो, उसके बाद मुझे बताना कि आपका मोबाइल ऑन हुआ कि नहीं। अगर ये दोनों चीज करने के बाद भी आपका मोबाइल ऑन नहीं होता है तो आपका मोबाइल का डिस्प्ले का प्रॉब्लम आ चुका है, आपका डुप्लीकेट डिस्प्ले प्रॉपरली मैच नहीं हो रहा था, इसीलिए आपका मोबाइल का डिस्प्ले खराब हो चुका है। जाके पीछे से एक बार उसका जो पीछे का ढक्कन खोल के एक बार डिस्प्ले कनेक्ट करके देखिए, नया डिस्प्ले कनेक्ट करके देखिए। अगर डिस्प्ले का लाइट आ गया तब तो ठीक है, आपका डिस्प्ले खराब हो गया है। अगर लाइट नहीं आया तभी जाके आप सोचो कि मदरबोर्ड का प्रॉब्लम है, किसी अच्छा रिपेयरिंग शॉप में दिखा सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो यही था आज का वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो जानकारी अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर एक लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लेना। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।